नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। घर में हमें बहुत सारे काम होते हैं और इन्हीं कामों को आसान करने के लिए मैं लाई हूँ कुछ नए टिप्स एंड ट्रिक्स। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला टिप है sari को लेके। इस तरीके की जो साड़ियाँ होती है जो कि डेली यूज़ की होती है, वो बहुत ही ज़्यादा जो कपड़ा होता है, जैसे आप देख पा रहे होंगे, बहुत ही सिल्की है। तो इससे क्या है ना, इसे हम हैंगर पे जब लगाते हैं ना या कहीं भी इसकी फोल्डिंग करते हैं, बिल्कुल भी ये नहीं बैठता है, इस तरीके से खिसकने लगता है। शिफॉन की ये जो साड़ियाँ होती है ना, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत करती है फोल्डिंग में भी और रखने में भी। तो इसके लिए मेरे पास बहुत ही बढ़िया एक जुगाड़ है, ज़रूर ट्राई कीजिए। हैंगर पे जब भी आप इस तरीके से sari रखोगे ना, यहाँ पे हमें यूज़ करने हैं पुराने हमारे क्लचर जो कि कलर खराब होने की वजह से या फिर थोड़े बहुत इधर उधर से टूटने की वजह से हम उसे फेंक देते हैं। बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। इस तरीके से यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। एक sari पे एक भी लगाओगे ना तो भी काम हमारा हो जाएगा। सेंटर में लगा दीजिए तो sari बिल्कुल भी नहीं खिसकेगी। तो इस तरीके से पुराने क्लचर का भी यूज़ हो जाएगा और sari का झंझट भी खत्म हो जाएगा। ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए कितने आराम से ये बैठा है, बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। है ना कमाल का आइडिया, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो हमारा नेक्स्ट टिप है, देखिए अब जैसे गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी है तो हम इस तरीके के मटके ले आते हैं जो कि हमारे घर में पुराने भी होते हैं या फिर नया ले आए हो ना, ये वाली ट्रिक ज़रूर ट्राई कीजिए। इससे ना फ्रिज से भी ज़्यादा पानी हमारा ठंडा होने वाला है मटके का। तो यहाँ पे देखिए इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नमक। जब भी आप मटके को क्लीन करते हो उस टाइम पे आपको इसमें डालना है एक चम्मच नमक और एक डेढ़ ग्लास पानी डाल दीजिए और वो जो अंदर का पानी ना नमक वाला पूरे मटके की तरफ लगा दीजिए इस तरीके से। इससे क्या होगा ना, पानी भी पूरा ठंडा हो जाएगा, नमक से जो भी इसमें बैक्टीरिया है वो भी ख़त्म हो जाएंगे। मतलब बहुत सारे फायदे हैं, ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही आजमाया हुआ और सटीक तरीका है। ये मेरे दादी ने मुझे नुस्खा बताया था जो कि पहले के ज़माने में बड़ा वाला जो नमक आता था ना, उसे डाल के इस तरीके से मटके क्लीन किए जाते थे और पानी को ठंडा किया जाता था। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। और अभी क्या करना है हमें, ये जो नमक वाला पानी ना वो हटा के साफ पानी भरना है पीने वाला। तब आप देखोगे इसका रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग आता है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा पानी हो जाता है। ज़रूर ट्राई कीजिए। और जब भी आप मटके को धोते हो ना उस टाइम ज़रूर ये प्रोसेस कीजिए। ये छोटी सी प्रोसेस से हमारा पानी ठंडा हो जाएगा। यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है इस तरीके के जार के लिए। अक्सर आपने देखा होगा ये जो जार है ना, इसका जो ढक्कन है हम खोलने के बाद फेंक देते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है। तो इसका हम रीयूज़ करने वाले हैं और वो कैसे वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो एक्स्ट्रा का उसका है ना भाग, वो हम निकाल ले रहे हैं। जो हम इसका यूज़ करेंगे ना उससे हमारे बहुत सारे पैसों की बचत हो सकती है। तो हमारे घर में बहुत सारी वुडन की जो चीज़ें होती है, जैसे कि बेड हो गया, टेबल हो गया, उसके पहिए आप देखना नीचे की तरफ होते हैं। तो इसे क्या है ना, जब भी हम पोछा लगाते हैं थोड़ा बहुत पानी गिरता है, ये गीला होते रहते हैं और आपको पता ही होगा लकड़ी जब गीली होती है तो जल्दी ख़राब हो जाती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, ये जो हमने ढक्कन जार की बॉटल से निकाला है यहाँ पे लगा देना है। इससे क्या होगा, ये बिल्कुल पानी से बचा रहेगा।
साथ ही में आप देखोगे बहुत ही ऑर्गेनाइजर की तरह ये काम करता है। थोड़ा बहुत भी आप बेड खिसकाओगे ना, हमारे फर्श को भी दाग नहीं होंगे, जो आप देखे होंगे बहुत सारे दाग हो जाते हैं इसकी खिसकने की वजह से, वो नहीं होंगे। हमारी नेक्स्ट टिप है वॉशिंग मशीन के लिए। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कितना भी महंगा पाउडर इसमें यूज़ करें फिर भी इसमें जो है ना कपड़े अच्छे से नहीं निकल पाते हैं। उसका एक ही रीज़न है, आप भी ज़रूर देखना। ऊपर से तो आपको दिख रहा होगा कितनी अच्छे से क्लीन है, पर इसमें भी आपको एक क्लीन करने की ज़रूरत पड़ती है। एक जगह होती है हर मशीन में, जो भी फ्रंट लोडेड हो या फिर ऐसे वाले जो भी मशीन आते हैं, तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो हिस्सा है ना, ये आराम से निकल जाता है थोड़ा सा प्रेस करने के बाद। तो इसे निकालना क्यों है, देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इसमें जाली लगी हुई है, कितनी ज़्यादा इसमें गंदगी भरी है। तो यही गंदगी हमारे कपड़ों पे फिर से आती है और कपड़े अच्छे से नहीं निकल पाते हैं। तो देखिए आपके भी मशीन में ये वाला पार्ट ज़रूर होगा, फ्रंट वाली मशीन हो तो उसमें अलग से पार्ट होता है सामने की तरफ से, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगी। तो देखिए इस तरीके से ये जो जाली है ना, हमें हमेशा क्लीन करनी चाहिए, पर हम इसे क्लीन नहीं करते हैं और इसकी जो गंदगी है कपड़ों पे लगती रहती है और कपड़े भी अच्छे से नहीं निकल पाते। इससे हमारे डबल फ़ायदे होंगे, जैसे कि हम वॉशिंग पाउडर भी ज़्यादा डालते थे ना, कम डालना पड़ेगा और हमारे कपड़े भी अच्छे से निकल पाएंगे। ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए आराम से ये बैठ भी जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। और आप जब सर्विसिंग के लिए इसे लेके जाओगे ना, तो भी आपको यही सजेस्ट किया जाएगा कि इसे हमेशा जैसे महीने में पंद्रह दिन में इसे निकाल के क्लीन करना चाहिए। तो देखिए ज़रूर ट्राई कीजिए और ट्रिक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो हमारा नेक्स्ट टिप है, देखिए पुराने जो भी हमारे घर में शर्ट पड़े होते हैं ना, हम अक्सर उसका यूज़ नहीं करते हैं, पोछा लगाते हैं या फिर उसे फेंक देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आज हम इसका कुछ अलग हटके यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो शर्ट लिया है वो हम इस तरीके से थोड़ा सा पलट देंगे, या फिर आप पूरा भी पलट सकते हो। इस तरीके से नीचे वाला हिस्सा लेके हमें एक गांठ लगानी है धागे की मदद से। इसे अच्छे से पक्का बांध लीजिए, ज़्यादा कपड़ा मत लीजिए, इस तरीके से थोड़ा ही लीजिए ताकि हम इसका अच्छे से यूज़ कर पाए। अब देखिए ये हमारा तैयार हो गया एक ऑर्गेनाइजर। आप सोच रहे होंगे ना ही हमने इसमें कोई कट लगाया ना ही सिलाई की, फिर कैसे ये बन गया। तो यही तो इसका कमाल है, ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे हमें कैसे यूज़ करना है वो भी हमें देखना है। तो यहाँ पे देखिए जो भी हमारे पास बच्चों के बड़ों के कपड़े होते हैं, रखने का बड़ा झंझट हो जाता है, क्योंकि इतने ज़्यादा कपड़े का शौकीन होते हैं हम लोग, लेते रहते हैं और रखने की जगह नहीं हो पाती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है हैंगर, और हैंगर इस तरीके से लगाने के बाद हम इसे कहीं भी हैंग कर सकते हैं। जैसे कि आप ड्राई बालकनी में हैंग करोगे तो जो धोने वाले कपड़े वो रख सकते हो, या फिर जैसे आपको नए धोए हुए कपड़े रखने हैं अच्छे से फोल्ड किए हुए, तो वो भी आप आराम से इसमें रख सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसे थोड़ा सा फैला दिया है और कार्डबोर्ड लेके इसमें रख दिया है। अब देखिए ये हो गया नीचे वाला जो हिस्सा है ना, जो इसकी स्लीव्स है मैंने सेफ्टी पिन से अंदर की तरफ लगा ली है, जो कि दिखने में अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने बहुत सारे इसमें कपड़े रखे हैं। अच्छे से बटन लगा के हम रखेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेगा, कपड़े भी बहुत सारे आ जाएंगे। है ना कमाल का आइडिया, ज़रूर ट्राई कीजिए। बच्चों के बड़ों के कपड़े सब इसमें बैठ जाएंगे। तो आपको ये ऑर्गेनाइजर कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। तो हमारा नेक्स्ट टिप है, देखिए यहाँ पे मैंने ली है प्लास्टिक की बोतल और प्लास्टिक की बोतल का ऊपर वाला हिस्सा हमें कट कर लेना है इस तरीके से। और इसको क्या है ना, हम एज अ ऑर्गेनाइजर यूज करने वाले हैं और वो कैसे वो देख लेते हैं। बर्तन का ये तार वाला जो स्क्रबर होता है ना, आपने देखा होगा नाखून में बहुत ज़्यादा दर्द दे देता है या फिर नाखून खराब कर देता है पूरे के पूरे। तो इसको तो देखो बर्तन तो मांजने ही पड़ेंगे, तो उसे क्या कर सकते हैं, उसको थोड़ा सा हम हटके यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो प्लास्टिक की बोतल ली है उसका ऊपर वाला जो ढक्कन है उसमें हमें कोई भी नुकीली चीज़ को गर्म करके इस तरीके से छेद बना लेने हैं दो। तो यहाँ पे छेद बना लेने के बाद ये जो स्क्रबर हमने लिया है उसमें हम लगा देंगे एक डोरी इस तरीके से। इसे बनाना बहुत ही आसान है, मार्केट में भी आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। पर देखिए बहुत सारे पैसे खर्च करने की बजाय जब हम इसे घर में बनाते हैं एक तो सस्ते में बन जाती है और बनाने की खुशी ही अलग होती है। ज़रूर ट्राई कीजिए और बहुत सारे पैसे बचाइए। तो ऊपर जो हमने छेद बनाए ना इस तरीके से इसमें मैंने धागा डाल दिया है। अब देखिए ये आराम से इसमें बैठ जाता है। धागे को हम अच्छे से यहाँ पे बांध देंगे और थोड़ा सा ऊपर हिस्सा रखेंगे जो कि हम इसको हैंग करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया हमारा न्यू स्क्रबर। जो हम बर्तन मांजने में मेहनत करते हैं ना वो भी कम होगी। दूसरी बात है, जैसे बहुत लोगों को ना साबुन से एलर्जी होती है, वो भी साबुन को बिना हाथ लगाए इस तरीके से बर्तन साफ कर सकते हैं ना। कमाल का आइडिया, ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत अच्छे से प्रेशर लगा के हम बर्तन भी साफ कर सकते हैं। तो आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें।